Dash is an example of effective classroom practice. निम्नलिखित में से कौन सी शैली एक प्रभावशाली विद्यालय में प्रयोग में लाई जानी चाहिए? फटाफट से बताओ। यानी dash is an example of effective classroom practice, यानी पढ़ाने का, पेडागॉजी का तरीका जो है इफेक्टिव है, प्रभावी है, बेहतर है, कौन से एक एग्जाम्पल में। रिवॉर्ड और पनिशमेंट को यूज करने की बात ना पियाजे कहेंगे, ना वाइगोत्स्की और ना CTET का एग्जाम कहेगा कि आप रिवॉर्ड और पनिशमेंट दे दे करके बच्चों को बस लालच में या फिर दंड के डर से पढ़ाओ। कॉम्पिटिटिव क्लासरूम नहीं चाहिए हमको, प्रतिस्पर्धा नहीं हमें चाहिए, कोलैबोरेशन चाहिए, कोऑपरेशन चाहिए, ना कि कॉम्पिटिटिव गला काट प्रतिस्पर्धा हमें नहीं चाहिए। हमें आ, क्या कहते हैं उसको, कट थ्रोट कंपटीशन नहीं चाहिए। हम चाहते हैं कि हर बच्चे के अपने अंदर जो भी क्षमताएं छिपी हुई हो, पोटेंशियल हो, उसको निकाल करके बाहर ला पाएं और एक दूसरे की मदद करके बच्चे सीखें। कंपैरेटिव इवेल्युएशन, यानी ए बच्चे का बी बच्चे के साथ कंपेयर करो, शर्मा जी के बच्चे के साथ वर्मा जी के बच्चे का कंपेयर कंपैरिजन करो, ये एकदम खराब तरीका है। कोलैबोरेटिव लर्निंग जो है कायदे में सही तरीका है, बट हमारा समाज और हमारा जो सिस्टम है पूरा, वो पता नहीं कब हम सच में यहाँ तक पहुंचेंगे, क्योंकि अभी भी अगर हम देखें तो आप लोग तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपको पता ही है कि कॉम्पिटिशन के हिसाब से ही आप तो मेरिट भी आपकी उसी हिसाब से तय होनी है, सत्तर चीज़ें, बट आपका ध्यान अगेन खुद पे होना चाहिए और एक दूसरे के साथ मिल करके सीख लेना चाहिए। तो कोलैबोरेटिव लर्निंग है जब लोग साथ में मिल करके ग्रुप में सीख रहे हैं, एक दूसरे को मदद करके सीख रहे हैं, ठीक। तो कोलैबोरेटिव हो, कोऑपरेटिव हो, सोशल या ग्रुप में सीखना हो, ये अच्छा ही माना जाएगा पूरे CTET के एग्जाम में। Which of the following is an example of intrinsic motivation, यानी निम्नलिखित में से कौन सा एक उदाहरण है आंतरिक अभिप्रेरणा का। आंतरिक अभिप्रेरणा का उदाहरण देखो, दो प्रकार की मोटिवेशन है, एक इंटरनल है, दूसरी एक्सटर्नल है। इंटरनल को इंट्रिंसिक भी कह देते हैं, इसको पॉजिटिव मोटिवेशन माना जाता है कि इसी को हमें बढ़ावा देना चाहिए, ठीक है ना। देखो फटाफट से बताओ कि आंतरिक अभिप्रेरणा या स्वतः यानी खुद से सेल्फ मोटिवेशन एक तरह की, कौन सा एक एग्जाम्पल है इंट्रिंसिक मोटिवेशन का। पहला ऑप्शन है a student is doing an experiment to get good marks. देखो इंटरनल मोटिवेशन वो नहीं हो सकती जिसका रीजन बाहर हो, तो मार्क्स क्या है, गुड ग्रेड्स क्या है, रीजन बाहर है, तो ये बाहरी अभिप्रेरणा हो गई, एक्सटर्नल, इंट्रिंसिक नहीं है, ये इंटरनल नहीं है। जिसका रीजन बाहर है, जिसका कारण बाहर हो, वो एक्सटर्नल मोटिवेशन है, इंटरनल नहीं है। इंटरनल मोटिवेशन में locus of control, centre of motivation अंदर होता है। A student is doing experiment because he is curious about the result of experiment. Curious किसको लेकर के है? रिजल्ट को लेकर के। रिजल्ट कहाँ है? बाहर आएगा, तो ये एक्सटर्नल मोटिवेशन हो गई, अंदर नहीं है इसका रीजन बच्चे का। A student is doing experiment because he does not like the theory. वो एक्सपेरिमेंट कर रहा है बच्चा, क्यों? क्योंकि थियरी नहीं पसंद करता है। फिर आता है a student is doing experiment because he wants to impress his teacher.
टीचर को इंप्रेस करना एक्सटर्नल मोटिवेशन है, टीचर को इंप्रेस करना एक्सटर्नल मोटिवेशन है। आप लोग कह रहे हैं सेकंड। चलिए देख लेते हैं, हो सकता है हमने गलत पढ़ लिया हो। आंतरिक या स्वतः स्फूर्त प्रेरणा का उदाहरण कौन सा है? अच्छे ग्रेड लाना तो होगा नहीं। एक विद्यार्थी इसलिए प्रयोग कर रही है क्योंकि उसे प्रयोग का परिणाम जानने की उत्सुकता है। हाँ ठीक है, मतलब ये रिजल्ट हमने नॉर्मल सेंस में ले लिया था। A student is doing experiment because he is curious about the result of experiment. Curiosity यहाँ पे रीजन बन रहा है अगर हम देखें तो। A student is doing experiment because he does not like theory class. अब किसी चीज से बचने के लिए कोई काम कर रहा है तो वो फिर वहां इंटरनल तो नहीं है, रीजन फिर एक्सटर्नल ही है क्योंकि थियोरी क्लास है, ठीक है ना, तो ये एक्सटर्नल हो गया। एक्सपेरिमेंट कर रहा है क्योंकि इंप्रेस करना है किसी को, एक्सटर्नल हो गया। तो सबसे ज्यादा क्लोज जो इंटरनल रीजन है वो सेकंड ऑप्शन में ही है, जो पहली बार में पढ़ करके नहीं समझ में आ पाया था। A student is doing experiment because, क्या कह रहे हो, हमें तो आ गया था, आप ही को नहीं आया होगा। A student is doing experiment because he is curious about the result of experiment. Result of experiment में ये नहीं है उसका मतलब, यहाँ पे हम मैंने जो गलत इंटरप्रेट कर लिया था, रिजल्ट का मतलब क्या है, रिजल्ट पॉजिटिव भी आ सकता है एक्सपेरिमेंट का और नेगेटिव भी आ सकता है। तो वो इंटरेस्टेड है एक्सपेरिमेंट करने में, रिजल्ट क्या आएगा वो उसके हाथ में तो है नहीं, तो उस सेंस में यही पॉजिटिव है या इंटरनल मोटिवेशन है इसमें, क्योंकि रीजन आंतरिक है, क्यूरियोसिटी है उसकी उस काम को करने में, जिज्ञासा है, मन लग रहा है, मजे आ रहे हैं सीखने में, इसलिए सीख रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखना, which of the following scenario exemplifies constructivist pedagogy. कैसी पेडागॉजी? पेडागॉजी का मतलब है साइंस ऑफ teaching या आर्ट ऑफ teaching, क्या आप पढ़ाएंगे, क्या आपके teaching मेथड्स क्या होंगे, ये पेडागॉजी है आसान भाषा में। तो संरचनावादी शिक्षाविदों के अनुसार, जैसे पियाजे हैं, वाइगोत्स्की हैं, ये सब रचनावादी हैं, कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं, यानी नॉलेज के कंस्ट्रक्शन पे। और आपका जो NCF है, जो आज की शिक्षा नीति है, वो भी यही कहती है कि बच्चे को आप एक्टिव रखो, बच्चे को नॉलेज कंस्ट्रक्ट करने का मौका मिलना चाहिए। ये बात ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इस बात को समझने में। तो अगर मैं कहूं तो किस बात पे ध्यान देगी, जहां बच्चा एक्टिव होगा, कंस्ट्रक्शन करेगा नॉलेज की। भाई पियाजे कहते हैं बच्चा क्या है, लिटिल साइंटिस्ट है, नन्हा वैज्ञानिक है, ज्ञान की रचना कर सकता है, ठीक। तो students listen to the teachers and take notes on the content covered, यानी बच्चे जो हैं नोट्स ले रहे हैं, टीचर को सुन रहे हैं और नोट्स नोट कर रहे हैं कोई चीज, तो ये पैसिव हैं बच्चे, बच्चे एक्टिव नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन नहीं हो रही, रट्टाफिकेशन हो रहा है और ये गलत है। Students repeat loud long passage to memorise them, रटना, मेमोराइज, तो ये भी रट्टाफिकेशन हो गया, याद कर रहे हैं। बच्चों को हमें एक्टिव रखना है किसी एक्टिविटी में। Students learn the material in their text books and take test covering the content at the end of the year. हम सबने ऐसे ही सीखा है ज्यादातर लोगों ने, बट ये बिल्कुल भी सही तरीका नहीं है कि बच्चे जो है उनको मटेरियल मिल गया, टेक्स्ट बुक्स मिल गई और बुक को रट लिया, टीचर ने जो पढ़ाया बार बार लिख लिया, याद कर लिया, एंड में पेपर दे दिया साल के, ये लर्निंग है। नहीं, अभी मैं उनका नाम भूल रही हूँ, शायद कोई तो Instagram पे टीचर हैं और दिल्ली के किसी गवर्नमेंट स्कूल में टीचर हैं वो, तो अभी मेरे सामने कुछ दिन पहले रील आई और वो बहुत ही शायद इंग्लिश वाले सर और समथिंग ऐसा ही है, हाँ मैंने फॉलो भी किया था, मेरे को याद आ गया। तो अगर हम देखें यहाँ पे तो उन्होंने, मैंने जो रील्स देखी बहुत सारी, तो उन्होंने ऐसी बहुत सारी रील्स डाली हुई हैं जिसमें वो बच्चों को एक्सपेरिमेंट, कोई नॉर्मल चीज भी वो बहुत ही एक्सपेरिमेंटेटिव वे में सिखा रहे हैं, जिसको हम कहते हैं कि रियल लाइफ से जोड़ करके सिखा रहे हैं, जो NCF कहता है। तो ऐसे आपको टीचर्स मिल जाएंगे, बट अभी भी अगेन बहुत कम, हैंडफुल, मतलब मुट्ठी भरी हैं ऐसे लोग, बट हैं टीचर्स जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा माइल जाकर के सिखाते हैं। तो ये वाला तरीका नहीं है, इसको कंस्ट्रक्टिविज्म नहीं कहेंगे कि आप रट्टा लगवा दे रहे हैं। जब टेक्स्ट बुक के अलावा भी सत्तर तरीके हैं सिखाने के, जब आप वो इस्तेमाल कर रहे हैं इसका मतलब आप रचनावाद को फॉलो कर रहे हैं, बच्चों को आप एक्टिव रख रहे हैं। तो our teacher presents his students with a contemporary issue on which they discuss and debate, यानी एक टीचर है जो प्रेजेंट करते हैं करते हैं अपने बच्चों के सामने एक कॉन्टेम्परेरी इशू जो उस समय चल रहा है समकालीन समय में, on which they discuss and debate. मान लीजिए आज के समय एक मुद्दा चल रहा है कोई और आपको कहा जाए कि अच्छा आपको क्या लगता है, ये मान लीजिए कुछ वीडियोस आपके सामने आ रही हैं, है ना, कि दहेज लेना बुरी बात है, सही बात है, ये किया उसने, कोई न्यूज में कोई मुद्दा चल रहा है, तो जिस क्लास का बच्चा है उस क्लास के हिसाब से आपको टॉपिक लेना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप चौथी क्लास के बच्चे के लिए ऐसा टॉपिक ले दो जिसपे उसे पता ही ना हो। तो उस पर फिर आप चर्चा कराइए जो भी उस समय के टॉपिक्स चल रहे हैं। तो बच्चा सबसे ज्यादा एक्टिव किस ऑप्शन में है, सबसे ज्यादा एक्टिव जो है अब्दुल्ला वो है फोर्थ ऑप्शन में। तो जहां बच्चा सबसे ज्यादा एक्टिव है, यही हमारा एकदम ट्रिक होता है पेडागॉजी में कि वही आंसर सही है। तो हमें सक्रिय चाहिए, बच्चा एक्टिव चाहिए जो फोर्थ ऑप्शन में है, बाकी सब में वो रट्टाफिकेशन या फिर पैसिव है, उतना एक्टिव नहीं है जितना फोर्थ ऑप्शन में है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, which of the following attitude is best suited to positive group dynamics within the classroom, यानी कक्षा में सकारात्मक समूह की सक्रियता के लिए निम्न में से कौन सा रवैया रुख सर्वाधिक उपयुक्त है? बताइए एक बार, कौन सा तरीका जो है क्लासरूम की अगर हम बात करें, एटीट्यूड कौन सा बेस्ट है सिखाने के लिए, group dynamics within the classroom के बच्चे ग्रुप में सीखें उसके लिए। Laying down strict external rules, देखिए हमें पनिशमेंट, एक्सटर्नल स्ट्रिक्ट रूल्स ये सब फालतू बातें हैं, हमें बहुत ज्यादा बच्चे की भलाई की बात करती नहीं है ये। Dividing the class into permanent ability based, permanent ability based groups नहीं होने चाहिए कि आपने बना दिया अच्छा ये टॉपर्स का ग्रुप है, ये इसका ग्रुप है, वो परमानेंट नहीं, कभी जरूरत पड़े तो मिक्स्ड एबिलिटी ग्रुपिंग करनी है, ऐसे नहीं। एनकरेजिंग ऑल स्टूडेंट्स के परमानेंटली आपने ग्रुप में ही बांट दिया, नहीं, किसी टास्क के लिए आप बांटेंगे। Encouraging all students in class to dialogue and collaborate for problem solving, ये सही है, यहाँ बच्चे एक्टिव हैं कि वो किसी बातचीत के लिए, चर्चा के लिए, डिबेट के लिए, डिस्कशन के लिए एक साथ कोलैबोरेट करके या किसी एक्टिविटी में काम कर रहे हैं, तो सबसे ज्यादा बच्चे यहाँ ग्रुप में सीख पा रहे हैं। Encouraging competition between groups to enhance performance, देखिए कंपटीशन एनहेंस करके या बहुत ज्यादा कंपटीशन को बढ़ावा देके बहुत ही अच्छा तरीका नहीं है सिखाने का बच्चों को, क्योंकि कुछ बच्चे हो सकते हैं कंपटीशन से मोटिवेट होते हो, बहुत सारे बच्चे डीमोटिवेट हो जाएंगे। तो third option is the right answer. Question number eight देखना फटाफट से।
Errors in children's work, अब एरर्स पे भी एक क्वेश्चन आता ही है। एरर्स इन चिल्ड्रंस वर्क यानी बच्चों के कार्य में त्रुटियां जो हैं उनको हमें कैसे देखना है एज अ टीचर। फटाफट से अब आप बताएंगे, अब हम स्पीड पकड़ लेंगे दसवें क्वेश्चन के बाद। Confirms their intellectual inferiority over others, दूसरों के साथ, दूसरों के समक्ष उनकी बौद्धिक निम्नता या तुच्छ-, तुच्छता को दर्शाती है, यानी अगर बच्चे से गलती हो रही है तो वो इंटेलेक्चुअली या दिमाग से कम है बाकियों से। ये बात एकदम गलत है, गलतियां सीखने का पार्ट है, आपको ये मानना है। Errors are part of learning. Definitely confirms the lack of preparedness on part of teacher. Teacher ने ठीक से प्रिपेयर नहीं किया, दोष ही थोड़े ना देना है कि टीचर और बच्चे दोनों को दोष ही देते रहेंगे। शुड बी इग्नोर्ड, इग्नोर कर देंगे तो फिर कैसे ठीक होगी ये चीज। Should be thoroughly analysed by the teacher and discussed with children, ये बात एकदम सही है कि जो एरर्स हैं उनको एनालाइज किया जाना चाहिए, उनका विश्लेषण होना चाहिए कि बच्चे अगर गलती कर रहे हैं किसी चैप्टर में, किसी उनके काम में कोई दिक्कत है उनको, तो उसका रीजन क्या है, कहाँ दिक्कत है, उसका विश्लेषण करें, पार्ट्स में एनालाइज करें उसको, और फिर, आ, डिस्कस की जानी चाहिए बच्चों के साथ विश्लेषण करके कि भाई यहाँ समस्या है। तो गलतियों पे चर्चा होनी चाहिए, बच्चों को मौका मिलना चाहिए, उनको एनालाइज किया जाना चाहिए, और अगर जरूरत पड़े दोबारा पढ़ाओ, नए तरीके से पढ़ाओ। बट ये तरीका नहीं है कि एरर्स को ये मान लो कि गलती करेगा ही नहीं बच्चा, या उसको डांटो फटकारो ब-, बच्चे को गलती करने के लिए।